Hello friends, मैं हूं अजीज, आप देख रहे हैं movies talk show channel, जिस पर आज मैं बात करने वाला हूं bollywood movies की आई हुई काफी अलग अलग अपडेट के बारे में, जिसमें हाँ आने वाली फिल्मों से रिलेटेड तो अपडेट है ही, इसी के साथ साथ कुछ कंफर्मेशन भी है जिसका पता आपको होना चाहिए। यानी कि अब सीधे बिना टाइम वेस्ट किए मुद्दे की बात करेंगे, जिससे पहले बनेगी मेरी छोटी मोटी सी रिक्वेस्ट जो की है इस चैनल को Subscribe, वीडियो को लाइक और शेयर करने की। खैर तो शुरुआत करें सबसे पहली अपडेट यानी कि इस साल की कंगना रनौत की आ रही फिल्म तेजस की नहीं बल्कि इमरजेंसी के बारे में, जो कि ऑफिशियली नेक्स्ट मंथ 24 नवंबर की रिलीज डेट पर सेट है, I mean थी, तो अब वो तेजस की वजह से अपनी उस रिलीज डेट से खुद को शिफ्ट कर रही है, जिस पर अगर खुलकर कहूँ तो 27 अक्टूबर को जो तेजस फिल्म रिलीज हो रही है, डेफिनेटली उससे तो ये बात साबित हो जाती है कि एक मंथ के बाद नेक्स्ट मंथ ही कंगना अपनी एक और फिल्म लेकर आ जाए तो बात बिल्कुल भी ठीक नहीं जमती। इसलिए जैसे कि मैंने कहा, अब ये film I mean Emergency film सीधे नेक्स्ट ईयर के लिए शिफ्ट कर दी गई है, जिसकी रिलीज डेट फिलहाल तो अननोन है, जो कि मेकर्स की तरफ से यही बात कंफर्म कर कर बताई गई है कि जल्द ही अनाउंस कर दी जाएगी। और फिर बात करें सीधे Amir Khan की, तो आप सभी को ये बात मैं बता चुका हूँ कि Amir Khan ने जिस प्रोजेक्ट को बनाने की कसम खाई थी यानी कि चैंपियन की, जो कि अब ऑफिशियली इंडिया में सितारे जमीन के नाम से रिलीज होने वाली है, I mean बन रही है, उसके बाद रिलीज होगी। तो उसी के साथ साथ Amir Khan अपनी दूसरी प्रिपरेशन भी कर रहे थे, खास करके उनके करियर को लेकर के काफी अच्छा खासा कमबैक, जिस आइडिया को लेकर वो ठीक John Abraham की तरह यशराज स्टूडियो गए थे, जिसका एक पूरा छोटा सा ब्रेकडाउन वीडियो आपको मेरे चैनल पर मैं पहले ही दे चुका हूं। लेकिन उससे हटकर सीधे मुद्दे की बात की जाए तो ना तो फिलहाल John Abraham के जिम के कैरेक्टर को लेकर किसी तरीके का ऑफिशियल अपडेट निकल कर आया है, जिस पर अभी भी काफी ज्यादा सस्पेंस बना हुआ है। लेकिन बात की जाए Amir Khan के प्रोजेक्ट की, तो वो प्रोजेक्ट मैंने आपको बताया था कि Dhoom 4 का है, जिस पर फिलहाल तो यशराज वालों की तरफ से वो कहते हैं ना कि अंदर की खबर यही निकल कर आई है कि आदित्य चोपड़ा Spy Universe को छोड़ करके फिलहाल तो दूसरे किसी भी प्रोजेक्ट पर इतना ज्यादा ध्यान नहीं लगाना चाहते, यानी वो सिर्फ अभी के लिए तो टाइटल के तौर पर अपनी किसी भी पुरानी फिल्म को फिलहाल तो जिंदा नहीं करना चाहते, क्योंकि देखा जाए तो Spy Universe को लेकर के उन्हें अच्छा खासा रिजल्ट भी मिल रहा है, यानी कि प्रॉफिट, जिस पर उन्होंने राइटर्स को बिठा करके अपनी कहानी का फ्यूचर पहले से ही सेट कर रखा है। यानी वो पूरी तरीके से उसी ट्रैक पर बढ़ते हुए इंडिया को पहला एक काफी अच्छा परफेक्ट यूनिवर्स देना चाहते हैं, वो भी एक प्रॉपर एंड के साथ, या फिर कहूँ अवेंजर्स जैसी फिल्म बनाकर, जिसमें ये बात क्लियर हो जाती है कि Amir Khan का सपना फिलहाल तो Dhoom 4 को लेकर अभी के लिए पूरी तरीके से डब्बे में बंद है। लेकिन who knows कि यश राज स्टूडियो में उन्हें लेकर के कुछ ना कुछ और, या फिर वो कहते हैं ना Spy Universe से रिलेटेड ही कनेक्शन निकल कर आ जाए। बट अभी के लिए तो Amir Khan अपने रास्ते और यशराज स्टूडियो का फोकस, जैसे कि मैंने बताया, Spy Universe पर रहेगा। बाकी छोटी मोटी फिल्में उनके बैनर में बनती ही रहेगी, बट अभी के लिए तो Spy Universe पर फोकस है, ये बात बिल्कुल लाउड एंड क्लियर है। और हाँ, इसके अलावा Dhoom 4 से रिलेटेड एक और जो फेक न्यूज चल रही है उस पर भी बात कर लिया जाए तो एस आर के को लेकर के कोई भी Dhoom 4 फिल्म नहीं बनने वाली। जो चीजें इंटरनेट पर सर्कुलेट हो रही है वो है थम्स अप का एड, जिसे सिद्धार्थ आनंद ने डायरेक्ट किया है। और बाकी की डिटेल अभी थोड़ी देर मैंने आपको इस पूरे यशराज यूनिवर्स में जो कुछ भी चल रहा है उससे रिलेटेड प्रोवाइड कर दी है। जिसके बाद बढ़े अगली अपडेट पर, तो बॉबी देओल को लेकर के जो थियरी निकल कर आई है कैनिबलिज्म की, उस पर बॉबी देओल ने बस यही कहा है कि दरवाज़ा खोलते वक्त वो एनिमल के उस टीजर में कुछ खा रहे हैं, जिससे रिलेटेड ज़्यादा इन्फॉर्मेशन उन्होंने नहीं दी है, क्योंकि ये थियरी पता नहीं क्यों इतनी ज़्यादा सर्कुलेट हो रही थी, जिस पर मुझे लगता है कि बात करना तो बनता ही है। लेकिन खैर, देखते हैं कि फ़िल्म में उनका कैरेक्टर इस फ़िल्म के नाम के साथ में कितना ज़्यादा जस्टिस करता है। लेकिन मैं चाहूँगा कि फ़िल्म वॉयलेंस से भरी हो, लेकिन इस लेवल पर फ़िलहाल तो नहीं, क्योंकि मेरी नज़र में कैरेक्टर अगर वो कहते ना दिमाग से हिला हुआ है तो उसे उन चीज़ों को प्रूव करने के लिए किसी भी इंसान को खाने की ज़रूरत नहीं है। बट खैर, ये मेकर्स की उनकी खुद की चॉइस होगी, जिस पर अगर वो लोग चलते हैं तो देखेंगे कि फ़िल्म में किस तरीके का पे आउट निकल कर आता है। लेकिन अभी के लिए तो लीव इट और सीधे बढ़ते हैं अगले अपडेट पर, जो कि यहाँ करण जौहर के पिंक विलास के इंटरव्यू से निकल कर आई है, जिस इंटरव्यू में उन्होंने एक हिसाब से अपने आने वाले कुछ प्रोजेक्ट्स को लेकर के अपडेट दी है, या फिर कहूँ एक हिसाब से उनकी कंफर्मेशन, जिस कंफर्मेशन में उन्होंने वरुण धवन और आलिया भट्ट शेयरिंग फ़िल्म, या फिर कहूँ एक ऐसी फ़िल्म जिसका एक दूसरे से कोई भी नाता नहीं होता, जिसे करण जौहर दुल्हनिया की सीरीज़ बताते हैं, जिसमें हमने इसके पहले बद्रीनाथ की दुल्हनिया और हाँ हम्प्टी शर्मा की दुल्हनिया जैसी फ़िल्में देखी है। तो अब हाँ, इस पर ज़्यादा गेस करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि करण जौहर के अकॉर्डिंग वो इस सीरीज़ में तीसरा नाम भी जोड़ना चाहते हैं, जिसका टाइटल, कास्टिंग ऐसी कोई भी कंफर्मेशन नहीं है, बट प्रोजेक्ट पर काम चल रहा है। ये अपडेट उनकी तरफ़ से अभी के तौर पर तो कंफर्म कर दी गई है और ऐसी ही कंफर्मेशन विष्णु वर्धा के प्रोजेक्ट को भी लेकर के दी गई है कि ये कोलैबोरेशन सलमान खान के साथ उनका इतना ज़्यादा यादगार रहेगा कि लोग डेफिनेटली इस पर बात करेंगे, जैसी कि मैं अब कर रहा हूँ। और अब आखिर में जाते जाते पीवीआर सिनेमास की तरफ़ से अनाउंस की गई अपडेट की बात की जाए, जो आपको नहीं पता है तो बता दूँ कि पीवीआर ने भी साउथ इंडिया को छोड़ करके फ़िलहाल तो बाकी सभी जगह सात सौ रुपए का मंथली सब्सक्रिप्शन शुरू कर दिया है, जिसके हिसाब से आप पूरे महीने में टोटल दस फ़िल्में इसी सब्सक्रिप्शन मोड के अंदर देख सकते हो। लेकिन याद रहे, इसमें जो तीन दिन इंपॉर्टेंट होते हैं उसे इंक्लूड ना करते हुए मंडे टू थर्सडे इस पैकेज को यानी कि इस सब्सक्रिप्शन को अलाउ किया गया है, जो कि मुझे लगता है कई सारे सिनेमा लवर्स के लिए एक बहुत ही सुनहरा मौका है, क्योंकि अगर सात सौ रुपए के हिसाब से टोटल दस फ़िल्मों को गिना जाए तो एक फ़िल्म की टिकट का प्राइस सत्तर रुपए के आसपास का पड़ता है। अब डिपेंड आप पर करता है कि आप इस प्लान को लेना भी चाहते हो या नहीं। मेरा काम था अपडेट देना, जो कि मैंने इस वीडियो में देते हुए फिर क्या अब इस वीडियो को यहीं पर खत्म करने का डिसाइड कर लिया है। बाकी मैं हूँ Aziz, movies talk show channel like share और Subscribe भूलना मत। मिलूँगा जल्दी दूसरी किसी वीडियो में। Till then bye.